स्वागत है दोस्तों आपका अपने YouTube channel Surat boy Krishna में। दोस्तों आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि tatkal ticket online जल्दी बुक होता है या फिर offline जल्दी बुक होता है। दोस्तों आपके मन में हमेशा सवाल आता ही होगा कि मैं online ticket निकालूं जल्दी बुक होगा या फिर मैं offline काउंटर पर जाकर ticket निकालूं जल्दी बुक होगा। दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको इससे रिलेटेड सभी जानकारी एकदम बारीकी से दूंगा। सो बेटर होगा आप वीडियो पूरा देखें तो आपको इजी तरीके से समझ में आ जाएगा। तो दोस्तों सबसे पहले हम जानते हैं online और offline में फ़र्क क्या है। Online के नाम सुन के दोस्तों आपको ध्यान आता होगा कि online I mean digital, digital line देखा जाए कि हम जो भी काम कर सकते हैं घर बैठे कर सकते हैं, फ़ोन या फिर लैपटॉप या फिर किसी में कर सकते हैं। उसके लिए हमारे पास एक इंटरनेट का कनेक्शन होना चाहिए और हमारे पास बेस्ट पेमेंट मेथड होना चाहिए online ticket बुक करने के लिए। जी हाँ दोस्तों, online में क्या होता है कि आपको किसी भी प्रकार की लाइन लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। आप कहीं भी किसी भी लोकेशन पे किसी भी मतलब कि पेमेंट मेथड के जरिए ticket बुक कर सकते हैं। अब दोस्तों हम बात करते हैं offline. Offline दोस्तों क्या होता है, अगर आप बिजी रूट की टिकटें निकाल लें तो आपको दो से तीन दिन पहले या फिर एक दिन पहले आपको नज़दीकी रिजर्वेशन काउंटर पर जाना पड़ेगा और वो भी आप कोशिश करेंगे जहाँ पे काउंटर ज़्यादा हो, क्योंकि अगर सीजन में टिकटें निकलती हैं तो काउंटर से भी बड़े कम चांसेस रहते हैं ticket मिल पाए। इसलिए आपको एक दिन पहले जाना होगा, स्टेशन पे टोकन लेके इंतज़ार करना पड़ेगा या फिर रात में आपको वहाँ सोना पड़ेगा। उसके बाद दोस्तों के हिसाब से देखा जाए आपको offline में काफ़ी झमेला टाइप का लगेगा। एक दिन पहले जाओ, काउंटर पे वेट करो, एक फॉर्म भरो अलग सा, उसके बाद अलग अलग टोकन मिलेगा, अलग अलग काउंटर पे आप जाओगे, उसके बाद फिर आपको ticket मिलती है कि नहीं मिलती है वो तो रूट के ऊपर डिफरेंस रहता है। एक हिसाब से दोस्तों अगर मैं आपको रियलिटी बता दूं, जो offline ticket रहता है इसमें online के मुकाबले ticket बहुत जल्दी बुक होता है। अगर मैं आपको बता दूं, अगर आप मान के चलो आप जिस भी स्टेशन पे गए हैं, अगर वहाँ पे दस काउंटर है, अगर आप दसवें नंबर पे लगे हैं तो भी जो रेलवे पर्सन रहता है, जो आरपीएफ रहता है, वो एक एक बंदे सभी आदमी पे भेज देगा लाइन से, मतलब सभी काउंटर पर डिवाइड कर देगा जितने बंदे रहेंगे। अगर आपने नोटिस नहीं किया होगा तो तत्काल जब खुलता है तो जो नॉर्मल लोग ticket निकालते हैं उनका कुछ मिनटों के लिए बंद कर दिया जाता है ताकि उनको तत्काल मिले। अब दोस्तों मैं दोनों में आपको बताता हूँ कि जल्दी पेमेंट काउंटर से कैसे होता है। दोस्तों एक चीज़ मैं आपको बता दूं, काउंटर आई मीन रेलवे की ऑफिशियल है, वहाँ पे दोस्तों उनके पास फास्ट इंटरनेट की सर्वर रहती है और online में आपको बहुत सारे डिटेल्स फिल करने रहते हैं जो कि offline में कुछ नहीं रहता है। हालांकि offline में आपको online में एक फ़ायदा ये मिलता है कि आप मास्टर लिस्ट पहले से बना सकते हैं, लेकिन offline में आप मास्टर लिस्ट पहले नहीं बना सकते हैं। हालांकि क्या होता है कि online में आपको 40 से 45 सेकेंड वेट करना पड़ता है, लेकिन offline में ऐसा नहीं होता है। तो मिला जुला के देखा जाए दोस्तों, online में आप जब तक पेमेंट नहीं करेंगे तब तक आपका ticket नहीं बुक होगा। वही offline में दोस्तों पूरा पेमेंट मेथड कैश से रहता है। जैसे वो ticket पर्सन कैश पे क्लिक करेगा, इंस्टेंट आपका ticket बन जाएगा। उसके बाद वो आपसे पैसा लेके आपको प्रिंट करके दे देगा। तो दोस्तों एक हिसाब से अगर मैं देखा जाऊँ, offline के मुकाबले online में टिकट जल्दी नहीं बुक हो पाता है। उसमें रीज़न ये रहता है कि बेस्ट पेमेंट मेथड तक आपको पहुंचना है, 40 से 45 सेकेंड वेट करना है, वेबसाइट या फिर एप्लीकेशन हैंग कर गई तो वो भी एक प्रॉब्लम है। इसकी वजह से दोस्तों अगर आप थोड़ी बहुत, अगर आपको मान चलो गांव जाना बहुत ज़रूरी है या फिर थोड़ा बहुत आप रिस्क लेना चाहते हैं तो आप offline काउंटर की तरफ जा सकते हैं। वहाँ पे आप लाइन अगर लगाएंगे, पहले दूसरे तीसरे चौथे नंबर पे आएंगे, सभी काउंटर पे अगर आप पहले नंबर पे खड़े होते हैं, मतलब अगर आप जितने भी काउंटर एक नंबर पे आ गए तो हंड्रेड परसेंट चांसेस है टिकट आपकी बुक हो जाए। अब दोस्तों मैं बता देता हूँ, जो offline टिकट है वो एक हिसाब से देखा जाए कि मतलब कि एक मिनट बीस सेकेंड, जी हाँ दोस्तों, ज़्यादा से ज़्यादा एक मिनट या एक मिनट बीस सेकेंड में बुक हो जाता है। वही अगर हम बात करें online में, तो online में दोस्तों कम से कम एक मिनट चालीस सेकेंड या फिर पैंतालीस सेकेंड लेता है बुक होने में, अगर आपका सब कुछ ठीक ठाक है, फास्ट इंटरनेट स्पीड है तो। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपने दोनों में डिफरेंस जान लिया होगा कि दोनों में फ़र्क क्या होता है। थोड़ा ताक झाम आपको offline में करना पड़ता है, बट चांसेस ज़्यादा रहते हैं offline में आपको टिकट मिल जाए अगर आप बिजी रूट की ट्राई करते हैं तो। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग दोस्तों, आज का ये वीडियो मैं यहीं पे समाप्त करता हूँ। आशा करता हूँ वीडियो आपको काफ़ी अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो इसी तरह की वीडियो पाने के लिए आप Surat Boy Krishna चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को लाइक कीजिए और दोस्तों जितना से जितना हो सके अपने ग्रुप में शेयर कीजिए।